नमस्कार, मैं सुजाता मिश्रा Jan Media T V से, और आज आपके लिए मैं लेकर आई हूँ एक ऐसे गांव की कहानी जो कि जाना जाता था मिथिला की राजधानी के रूप में। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ Nanyadeva जी के नाम पर आधारित nanpur village की, जो कि पहले पूरी मिथिला का राजधानी माना जाता था और अब वह state के बाद परिवर्तित हो चुका है एक विलेज के रूप में। Nanyadeva जी जो कर्नाट वंश के फाउंडर माने जाते हैं और उनके नाम पर ही इस गांव का नाम पड़ा था nanyapur, जो कि अब nanpur के नाम से जाना जाता है। Nanyadeva जी कर्नाट के वंश के फाउंडर और संस्थापक माने जाते हैं। वह कर्नाटक से आए हुए माने जाते हैं और जब वो आए थे तो उन्होंने नियर अबाउट पचास सालों तक राज्य किया था मिथिलांचल में, और ऐसा माना जाता है कि वह नियर अबाउट एक हज़ार संतानवे ईस्वी में मिथिला आए थे और ग्यारह सौ सैंतालीस ईस्वी तक उन्होंने पचास सालों तक वहाँ पर राज्य किया था। आइए इस वीडियो से हम जानते हैं उनके पूरे कार्यकाल को कि उनके सामने कैसे कितनी समस्याएं आई और उनका जो राज्य चला वो कितने समस्याओं से होकर गुजरा और उनके सामने क्या-क्या समस्याएं आई जिनका उन्होंने वीरता से, साहस से और अपनी बुद्धिमत्ता से उन्होंने उन सभी समस्याओं को हल किया।
नमस्कार, Jan Media T V में आपका स्वागत है।
वहाँ के ही प्रतिष्ठित।
आज हम हैं nanpur state में और हमारे साथ हैं सुभाष चंद्र मिश्र जी, जो कि यहाँ के वरिष्ठ नागरिक हैं और हम चाहेंगे कि वो कुछ nanpur state के बारे में बताएं और भगवती स्थान जो काफ़ी महात्म्य रखते हैं यहाँ पे, तो उसके विषय में हम लोग आज चर्चा करेंगे। आ, तो थोड़ा सा आप विस्तृत में बताइए चचा, कैसे?
raja nanyadev.
हाँ, और तो Nanyadeva जो थे से उनके बहुत माने वरिष्ठ समझिए कि काम अथी थे, क्या कहते हैं, कार्यकर्ता थे कर्नाटक राज्य के। क्या हुआ कि उनको कुछ मतभेद हो गया अपने राजा से, वो वहाँ से चल दिए।
raja nanyadev जी कर्नाटक से आए हुए थे। ऐसा माना जाता है कि कर्नाटक के राजा से उनका कुछ मतभेद हो गया था, जिसकी वजह से वहाँ से वह चले आए थे। और जब वे मिथिला की तरफ आ रहे थे तो काफ़ी जंगलों से उनको गुजरना पड़ा। और एक बहुत ही प्रचलित कथा उनके बारे में है कि जब वो जंगल से आ रहे थे तो उस जंगल में एक बहुत ही बलशाली तक्षक नाग रहता था। वह तक्षक नाग वहाँ से आने जाने वाले हर किसी नागरिक को मार देता था। ठीक उसी प्रकार जब raja nanyadev वहाँ पर पहुँचे उस जंगल में, तो उस तक्षक नाग ने उनके ऊपर भी हमला कर दिया। उनका हमला करने की वजह से raja nanyadev के पास तलवार था और उन्होंने उस हमले का प्रत्युत्तर दिया। काफ़ी लड़ाई होने के बाद उन्होंने उस तक्षक नाग पर विजय प्राप्त कर ली और उसका जो गला था वह धड़ से अलग कर दिया। वह तक्षक नाग बहुत ही बलशाली था और ऐसा कहा जाता है कि उस तक्षक नाग के मस्तिष्क पर एक श्लोक लिखा हुआ था। उस श्लोक का संस्कृत में लिखा हुआ था और उस संस्कृत के श्लोक का अगर मतलब देखा जाए तो उस पर लिखा हुआ था कि जो भी मुझे मारेगा वह इस पूरे मिथिला रीजन का राजा बनेगा। उन्होंने उनको यह बात पता चल गई थी और आगे चलकर हुआ भी ऐसा। raja nanyadev मिथिला पहुँचे और मिथिला में जाकर उन्होंने वहाँ की व्यवस्था की और सब कुछ वहाँ पर विकसित किया और आगे चलकर वह नानपुर के, जो कि nanyapur जाना जाता था पहले, वहाँ पर उन्होंने अपनी राजधानी बनाई और पूरे मिथिला के पहले सबसे पहले राजा बने, raja nanyadev. आइए आगे जानते हैं उनके बारे में।
चल दिए अनजान जगह में। आते आते यहाँ नानपुर पूरा ये सब जंगल था, बसावट वगैरह कुछ नहीं, आदमी वगैरह का कहीं कोई पता नहीं। ये करीब एक हज़ार संतानवे की घटना है शायद, उसके पहले की घटना है, एक हज़ार संतानवे से पहले की घटना है। और raja nanyadev आ जब रहे थे तब वो एक जंगल होके उनको पार करना पड़ा, क्योंकि रास्ता उसी होकर था, जंगल के बीच होकर। तो यहाँ जो है सो एक ए, तक्षक जो था वो उस जंगल में वास करता था। उस रास्ते से जो कोई आता था उसको डस लेता था। हाँ, शांत। हाँ, तहन तब क्या हुआ कि कोई लो, लो, उस रास्ते से कोई गुजरता नहीं था डर के मारे। raja nanyadev को भी, इनको भी, नान्यदेव जी को भी उसी रास्ते से गुजरना पड़ा। जब वो आ रहे थे तो उस उस, उस तक्षक ने, उस सर्प ने इन पर अटैक कर दिया, हमला कर दिया काटने के लिए।
अच्छा जी।
क्या हुआ कि उन्होंने क्या किया कि उस समय में तो लोग ज़्यादातर अपना हथियार तलवार वगैरह ही रखते थे, तलवार ही, अपने तलवार से उसका गर्दन काट दिया। और गर्दन कटने के बाद में उन्होंने देखा क्या कि था वो ना, नाग जो था वो बहुत विशेष तरह का नाग था। उसके मस्तक पर एक श्लोक लिखा हुआ था,
अच्छा, मस्तक पे श्लोक लिखा हुआ।
संस्कृत में श्लोक था।
अच्छा।
वो श्लोक मुझे याद नहीं है अभी, वो इशारा है आपको मिथिला के इतिहास में सबको मिल जाएगा। जो मतलब ये कि इस तक्षक नाग को जो कोई मार देगा वो मिथिला का राजा बनेगा।
जैसा कि सभी जानते हैं, उनकी प्रचलित कथाओं में ऐसा वर्णन किया जाता है कि उन्होंने जिस नाग को मारा था और उस पर विजय प्राप्त की थी, जब उन्होंने उसका तलवार से सिर काट दिया तब उसके मस्तक पर एक श्लोक लिखा हुआ था। वह श्लोक जिसमें पूर्व निर्धारित लिखा हुआ था कि raja nanyadev ही आगे चलकर मिथिला के राजा बनेंगे। वह श्लोक इस प्रकार है। रामो बेटी नलो बेटी बेटी राजा पुरुरवा अरर कश्यप धनन प्राप्ति नान्य राजा भविष्यति। जिसका मतलब था कि वो पूर्व निर्धारित था कि raja nanyadev आएंगे और उस तक्षक नाग का सिर काटने पर उस पूरे मिथिला रीजन के राजा बनेंगे। सिर्फ इतना ही नहीं लिखा था, उस श्लोक में उनके पूरे कार्यकाल कब से स्टार्ट होगा यह भी लिखा हुआ था। आगे देखते हैं वह दूसरा श्लोक क्या था जिसमें उनके कार्यकाल को लेकर भविष्यवाणी लिखी हुई थी। ऐसी चीज़ें जिन पर लोग सोचकर भी विश्वास ना करें, ऐसी घटनाएं भारतवर्ष में हो चुकी हैं। और आइए जानते हैं वहाँ के लोकल लोगों से कि उस नाग के मस्तक पर आखिर वह पूरा श्लोक क्या लिखा हुआ था इस वीडियो से। Thank you.
हम्म।
ओहिठाम ओ आराम करऽके लिए गेलै। ओहिके बाद ओ एकटा सर्प निकललै और सर्प जे निकललै फन काढ़ि कऽ बिल्कुल, तऽ घोड़ा हिनहिनाए लगलै। ओकरा आवाज सुनलकै सर्पके देख कऽ राजाके नींद टूटल। राजा रहत विद्वान, हूँ, तऽ ओ फन पर की लिखल रहै? रामो बेटी नलो बेटी बेटी राजा पुरूरवा अलर्कस्य धनं प्राप्य नान्य राजा भविष्यति।
एक बार फेरसँ कहबै कि एक बार फेरसँ कहि देबै।
और कहू एक बार।
वही के रिपीट कर दिया।
रामो बेटी नलो बेटी बेटी राजा पुरूरवा अलर्कस्य धनं प्राप्य नान्य राजा भविष्यति।
अच्छा, की मतलब भेलै एकर?
हूँ, आ हाँ, कि अहाँ एहिठामके राजा हैब।
हम्म।
हम अच्छा, तऽ कहिया रा, हुनका राजा नन्देन्दु बिन्दु विदुषाम वित शाक बरखित शाक बरखे बरसे तत्श्रावणे शीतदले मुनि सिद्धि तिथ्याम स्वाति शनै सरजुतै कर वरि लग्ने तन्नान देवो नृपति अस्तु विधि अस्तु वास्तव। ओ लगन मुहूर्त में एहिठाम के राजा बनला।
अच्छा। हम्म।
बस ऐसे बेसी हम नहि।
ई सर्प के मस्तक पर इएह लिखल छलै?
हाँ हाँ,
एकर थोड़ा सा मीनिंग अहाँ हिंदी में कहि दैतहुँ तऽ।
माने ओ शताब्दी के बात छै। ओहि शताब्दी नन्देन्दु बिन्दु विदुषाम वितशाक बरखे सत तत्श्रावणे शीत दले मुनि सिद्धि तिथ्याम स्वाति शनै सरयुतै कर वैर लग्ने तन्न नान देवो नृपति अस्तु विधि अस्तु वास्तव।
हम्म। अच्छा, तऽ ई जे छै से ओकर सर्प के ऊपर लिखल छलै?
नहि, ई ओहि सर्प में तऽ ई लिखल रहे कि रामो बेटी नलो बेटी बेटी राजा पूर्वा लर्कस्य धनं प्राप्त नान्य राजा भविष्य।
तऽ सर्प कहलक। अच्छा, ई सर्प पर ही लिखल रहे
हाँ, कि ई लिखल रहे तब नान्य बुझ नान्यदेव जी महाराज जिनके स्टैचू हमरा अखनो अइ ब्रह्मस्थान पर जे घोड़े पर सवार छथि, याद करियौ।
ब्रह्म स्थान पर। हाँ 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 हाँ।
हाँ, तऽ ओ मने स्टैचूके राखल गेलै। ई स्टैचू आइ के नहि, बहुत पुरान है। आब तऽ खैर एकर खंडन विखंडन भेलै। आओर की नाम से nanpur state जहन एलै ओ अथी से एहिठाम हुनकर स्थापना भेलै। आ हमरा बुझाइ ओहोसँ nanpur स्टेटसँ पहिने से स्थापना।
अच्छा, nanpur state से पहले के स्थापना छै मंदिर जे ब्रह्म स्थान के मंदिर छै।
हाँ हाँ हाँ, जे जकरा ब्रह्मस्थान कहै।
Nanyadeva जी अपनी वीरता, साहस और शौर्य के लिए बहुत ही जाने जाते थे और विद्वान उन्हें मिथिला का पुत्र के नाम की उपाधि देते हैं। ऐसा माना जाता है कि उन्होंने अपने साम्राज्य में मिथिला की राजधानी nanyapur को बनाया था और आजकल उसे nanpur के नाम से जाना जाता है।
कुछ समय के पश्चात उन्होंने अपनी राजधानी nanpur से शिफ्ट कर दी थी सिमरावगढ़ को, और जो कि अब नेपाल में स्थित है। आज भी वहाँ पर उसके साक्ष्य मिलते हैं। वहाँ पर पत्थर की शिलाओं पर लिखा हुआ है कि उन्होंने श्रावण माह के सिंह लग्न में स्वाति नक्षत्र में एक स्तंभ बनवाया था। ये साक्ष्य आज भी वहाँ पर है।
जब यहाँ आए उधर तो इन्होंने कैसे कैसे पूरा एकदम ऑर्गेनाइज कर के अपना मिथिला राज का ये किया और उसके बाद में तब वो राजा बन गए। यहाँ मिथिला के राजा, प्रथम राजा raja nanydeva. और raja nanydeva का जो है वो कार्यस्थल जो है वो यही nanpur गांव में था। उनका पोखरा खुल खुदवाया हुआ है जहाँ घोड़ा का स्नान होता था, बाघ जहाँ आता था पानी पीने वो बघा कहा जाता है, वो भी स्थल अभी तक है।
उसको बगहा कहा जाता है।
वो <laughs> वो वहाँ पानी जमता है, बहुत बाघ आता था पानी पीने।
और ऐसा माना जाता है कि दोनों पोखर पर उनके जो घोड़े, जहाँ पर वह अपने घोड़ों को पानी पिलाते थे, उसका नाम घुड़वार रखा गया था, और जहाँ पर उनके बाघ पानी पीते थे आकर, उसका नाम बगहा है। और वह दोनों पोखर आज भी उनके इतिहास के साक्ष्य को दर्शाते हैं। उनका साक्ष्य आज भी वह पोखर वहाँ पर स्थित है।
इस प्रकार क्या हुआ कि raja nanydeva जब बन गए तो मिथिला का राजा बन गए। उसके बाद उनका यहाँ राज करीब डेढ़ सौ वर्षों तक उनके परिवार के सदस्य लोग मिथिला के राजा रहे। उसके बाद में तब फिर मुसलमान लोगों का अपना हमला हमला हुआ, इनका ये हुआ हो गया। वो वही उन्हीं राजा nanydeva के नाम पर इस गांव का नाम nanyapur था।
नान्यदेव जी का उल्लेख मिथिला के विद्यापति पुरुष परीक्षा की किताब में भी उल्लेखित है और उसमें लिखा हुआ है कि उन्होंने एक हज़ार संतानवे ईस्वी से लेकर ग्यारह सौ सैंतालीस ईस्वी तक मिथिला के रीजन में शासन किया था और पाल वंश के लोगों से उनका विरोधाभास दिखाई देता था। नान्य मूलतः कर्नाटक का एक शब्द है और जिसका अगर मतलब देखें तो उसका मतलब होता है कि भगवान का सबसे डियरेस्ट, भगवान का सबसे प्यारा।
इसी वजह से Nanyadeva जी ने अपनी राजधानी nanpur को बनाया था nanyapur. और आज भी माना जाता है कि brahma sthal जहाँ पर उनकी समाधि है, वह स्थल उस पूरे nanpur village की रक्षा करती है।
अच्छा।
हम लोग बचपन में सबको देखते थे, चिट्ठी वगैरह चाहे कहीं कुछ जो आता था तो nanpur नहीं nanyapur आता था।
हम्म। अच्छा, nanpur का अपभ्रंश होके फिर वो nanpur हो गया।
हाँ, वो nanpur हो गया।
अच्छा अच्छा।
बाद में होते होते ही nanpur हो गया। उसके बाद में तब फिर वो उनका जो है सो राज्य की सीमा पूरा, अभी जो मिथिला है वो पूरे राज्य की सीमा उनकी थी।
अच्छा
और नेपाल में भी उनका कुछ था, माने राज्य का कुछ भाग था, जगह नहीं याद है हमको।
जी।
फिर समस्तीपुर में भी था।
अच्छा, मतलब ये साम्राज्य जो था वो नेपाल, समस्तीपुर, ये यहाँ तक पूरा फैला हुआ था।
हाँ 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 ये सारा पूरा मिथिला का राजा, मिथिला का राज्य जहाँ तक है वहाँ तक उनका था।
अच्छा
डेढ़ सौ वर्षों तक उनका परिवार जो है इस पर शासन किया।
अच्छा
Nanyadeva जी का nanpur, जो कि पूरे मिथिला की राजधानी थी, कुछ समय बाद मुस्लिमों के आक्रमण के बाद वह कन्वर्ट हो गया था state में, और इलाहाबाद के एक चौधरी महादेव जी, उन्होंने आकर इसका संभाला था कार्यकाल। और उसके बाद वह nanpur जो है राजधानी, वह कन्वर्ट हो गया था एक state में, और state के बाद उसका खंडन हो गया, विघटन हो गया और अब वह एक विलेज के रूप में जाना जाता है। आइए जानते हैं कि इसका खंडन और विघटन कैसे हुआ वहाँ के ही प्रतिष्ठित लोगों से।
अच्छा।
उसके बाद में तो फिर मोहम्मदन लोगों का, मुसलमान लोगों का हमला हुआ इस पर, तब फिर वो ये हो गया।
अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा
उसके बाद में तो फिर nanpur एक state बना। nanpur state का इतिहास तो मुझे पता नहीं है, लेकिन यहाँ state है।
अच्छा
पहले कौन जमदल्ली मियाँ और कौन कौन लोग पहले मुसलमान थे nanpur state के मालिक।
अच्छा। अच्छा,
बाद में होते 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 एक बनारस के एक लाला जी आए, चौधरी,
चौधरी साहब थे जिनका इलाहाबाद में भी उनका
हाँ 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 उनका वहीं इलाहाबाद से आए वो, वो हाँ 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 chaudhary mahadev prasad, chaudhary mahadev prasad nanpur state के मालिक बने।
चौ, chaudhary mahadev prasad करके नाम था। जी जी जी। जी।
और धीरे धीरे होते होते वो नावल्द थे, इसलिए उनका जो है सो दामाद फिर इस पर राजपाट संभालने लगा nanpur state का।
हम्म। जी।
अब nanpur state का इसके बाद में जब जमींदारी प्रथा खत्म हो गई तब यहाँ भी जमींदारी खत्म हो गई।
जी।
जब अब nanpur state का, का खंडन हो गया पूरा।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
अब nanpur state nanpur state करीब तीन किलोमीटर में उसका उसकी चार दीवारी थी nanpur state की।
जी। वो भी मेरे ख्याल से अब अतिक्रमण हो गया वहां पे अब तो।
पूरा गांव गांव के लोगों ने जमीन खरीद लिया बीच में, और चार दीवारी खत्म हो गई।
अच्छा।
हाँ, चारों तरफ चार दीवारी के करीब पाँच पाँच आठ आठ दस दस हाथ मोट मोटा पेड़ था मोहगनी का, चारों तरफ एक से एक माने मेडिसिनल प्लांट था भीतर में।
<laughs> जी जी जी। अच्छा।
हाँ, एक से एक फल सब भीतर में सारा सब कुछ।
अच्छा।
जब state चला ही गया तो वो सब भी उसके साथ ही काल कबलित हो गया।
अच्छा। जी। तो
यही है nanpur का इतिहास। ब्रह्म स्थान और भगवती स्थान के लिए जमीन जो है वो सारा सब कुछ nanpur state का ही दिया हुआ है।
nanpur में तीन मंदिर है। पहला है brahma sthal, जहाँ पर नान्यदेव जी की समाधि स्थल बनी हुई है और उसमें अभी भी बहुत ही प्रचलित तरीके से पूजा पद्धति चलती है। दूसरा भगवती स्थान है। भगवती स्थान ऐसा माना जाता है कि माँ भगवती का वह स्थान जहाँ पर उनका पिंड रखा हुआ है, उससे कुछ दूर पर बगहा पोखर है और माँ भगवती के जो बाग है वहाँ पर ही आकर पानी पीते हैं। तीसरा मंदिर खंजनिया देवी जी का है और खंजनिया देवी जी के मंदिर के पास एक पीपल का पेड़ है, जहाँ पर खंजनिया देवी जी आती हैं और अर्घा लेकर वहाँ से तीन किलोमीटर की दूरी पर एक और मंदिर है, वहाँ तक वह जाती हैं और अर्घ देती हैं। यह तीनों मंदिर बहुत ही फेमस हैं। वहाँ के बाहर के लोग और जो भी वहाँ के लोकल लोग हैं वह इन तीनों मंदिर की पूजा आराधना करते हैं और ऐसा मानते हैं कि इन्हीं तीनों मंदिर की वजह से ही आज तक प्राकृतिक आपदाएं nanpur में नहीं आती है और उन्हें हर समस्या से बचाती है। आइए जानते हैं उसके बारे में इस वीडियो से।
ये जो ब्रह्म स्थान है इसका क्या महत्व है, कुछ इसके इतिहास के विषय में चाचा बताएं थोड़ा।
सब लोगों का कहना है कि उसमें ब्रह्म ब्रह्म के रूप में raja nanyadev ही हैं।
अ, अच्छा।
हाँ, ब्रह्म के रूप में उन्हीं की पूजा अभी
अच्छा, वो मतलब आज भी आ,
आज भी।
भी घोड़ा पर जो कहे ना, जो आए थे वहाँ से कर्नाटक से,
हाँ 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 जी।
हाँ,
अभी भी उनकी मूर्ति जो जिसकी पूजा हम लोग करते हैं वो घोड़ा पर ही मूर्ति को किया गया हुआ है।
घोड़ा पर ही।
अच्छा अच्छा।
हाँ,
और ये भगवती स्थान के महत्व के बारे में भी थोड़ा।
भगवती भगवती स्थान तो भगवती स्थान में सब तो प्रत्येक गांव में ये सारा सब कुछ तो इनका आदि शंकराचार्य के प्रयास से जो हुआ था पूरे भारतवर्ष में, तो उसका ये है प्रमाण है भगवती स्थान।
हम्म। जी जी जी। अच्छा
उसमें भी हालांकि nanpur state को जमीन वगैरह जो है सारा सब कुछ nanpur state ही दिया है भगवती स्थान में।
अच्छा अच्छा।
हाँ
तो वो जो बघा है, मेरे ख्याल से वो बाघ ऐसे ही बताते हैं कि भगवती वहां से आती थी, वो बाघ पे सवारी करके।
हाँ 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 वही। हाँ, उसके बाद में तब है कि इसका एक ठो यहाँ रन पर जो है बहुत बड़ा बगीचा था nanpur state का।
अच्छा। हम्म। जी।
तो nanpur state की राजदेवी थी,
हाँ हाँ हाँ।
क्या नाम था, हाँ, खंजन देवी।
खंजनिया देवी।
खंजन देवी, अच्छा।
हाँ, तो उसका वो उनके बारे में हम लोग बचपन में सुना करते थे कि खंजन देवी अर्घा लेके आती थी रन पर, वहाँ पीपल का पेड़ है अभी भी बहुत पुराना।
जी। हाँ हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
वहाँ से लेकर के अर्घा लेकर के जंगली मंगली है,
अच्छा, फिर उस पे वो अर्घ देते थे।
हाँ हाँ, वहाँ वहाँ तक जाती थी।
वहाँ तक जाती है। और फिर
जंगली मंगली एक तो कोयली में पड़ जाता है, और वहाँ वहाँ मंदिर है भगवती का,
हाँ,
अच्छा, वो वहाँ पे।
वहाँ तक जाती थी
अच्छा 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 अच्छा।
हम्म, रास्ते में जाती थी फिर लौट जाती थी अर्घा
राज देवी। हाँ, फिर आ जाती थी।
तो ये आ, ये आज की परिचर्चा थी जिसमें हमने जाना कि कैसे nanpur देश बसा, अ, कैसे raja nanyadev ने यहाँ पे शासन करा तक्षक को मार के, उसके बाद फिर जो है सो अ, कैसे विखंडन हुआ, कैसे मुस्लिम आक्रांताओं ने इस पे राज किया, और वो जो nanpur केंद्र हुआ करता था मिथिला मिथिला शासन का, आज वो
लेकर।
हम्म
एक छोटा सा गांव में परिणत है और उसके विकास की भी दशा है, जिसको कि हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में फिर से चर्चा करेंगे।
हम्म
आज के एपिसोड में इतना ही, धन्यवाद।
हम्म।
Jan Media टीवी से विकास मिश्रा, nanpur, bihar.
नान्य मूलतः कर्नाटक का एक शब्द है और जिसका अगर मतलब देखें तो उसका मतलब होता है कि भगवान का सबसे डियरेस्ट, भगवान का सबसे प्यारा। इसी वजह से नान्यदेव जी ने अपनी राजधानी nanpur को बनाया था nanyapur. और आज भी माना जाता है कि brahma sthal जहाँ पर उनकी समाधि है, वह स्थल उस पूरे nanpur village की रक्षा करते।
कुआं में से निकलै छथिन राति खनी कऽ। हम तो सुनै छियै बहुत दिन।
ये हमारे साथ हैं राकेश जी, जो कि आपको बताएंगे कि ये प्राचीनतम काल कुएं के बारे में जो ब्रह्म स्थान के साथ फेमस है।
हाँ, ये तो हमहूँ सुनने छलियै।
राकेश जी थोड़ा सा।
इसी कुआं में से ब्रह्म बाबा निकले हुए थे रात को करीब, पूरा एकदम आंधी तूफान के तरह हुआ। उसके बाद ग्रामीण लोगों को मालूम कुछ समझ में नहीं आया, लेकिन कुआं हो गया तो वहाँ पे एगो पत्थर रखा हुआ था, उसी पे लोग हाँसू खुरपी सब तेज करता था। और यहाँ चौधरी साहब state में मकान बन रहा था, वो मकान सुबह में जोड़ के जाता, शाम में टूट जाता था। तो लास्ट में स्वप्न दिए जो कि उनको, जो कि हमारा पहले मंदिर बनाओ उसके बाद तुम्हारा मकान बनेगा। तो उसी वही चौधरी साहब पहले यहाँ झोपड़ी झोपड़ी टाइप का अथी किए, निर्माण किए। और जब वो झोपड़ी, इसके बाद नरेश भैया जो है सो पूरा उनको मंदिर कुछ दिन के बाद फिर तैयार किए।
तैयार बना,
वही ब्रह्म स्थान, हम लोग का ब्रह्म स्थान चबूतरा है सिर्फ, ऊपर से तो मूर्ति खाली रखा गया है शो के लिए, चबूतरा ही इस कुआं में से निकला है।
पूरा का पूरा चबूतरा
चबूतरा ही।
हाँ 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 हाँ।
जो समाधि स्थल है वही चीज़ सारी निकल के आई।
और इनका घोड़ा जो है सो घोड़वाड़ा पोखर में पानी पीता था,
इसलिए
हाँ,
अच्छा, जो
घोड़बाड़ा नाम है।
इसलिए हाँ ब्रह्म बाबा का घोड़ा जो है सो घोड़वाड़ा पोखर में पानी पीता था, इसलिए उस पोखरी का नाम है घोड़वाड़ा तालाब।
और उसका नाम है घोड़बाड़ा।
अच्छा
और ये जो बघा है उसके बारे में भी,
और बाघ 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 रहता
वो वहाँ पे तो बाघ रहता था।
वहाँ बाघ रहता
था, इसलिए
हाँ, वो तो state का है।
था। अच्छा, वो state का है।
इसलिए बाघ नाम है।
हाँ, वो तो nanpur state का है, वो ब्रह्म बाबा से उनको कोई कंसल्ट नहीं है। यही कुआं जो है सो हम लोग का मेन था।
अच्छा
अच्छा, ये कुआं आप लोगों को दर्शन कराता हूँ मैं आपको।
हाँ, यही कुआं अब तो भर गया है, यही कुआं मेन है हम लोगों का।
ये रहा ये कुआं
अच्छा, तो इनको थोड़ा सा अच्छा से बनवाया जाए।
जिसमें कि ब्रह्म बाबा से चबूतरा वो पूरा निकला हुआ था।
हाँ, तो उसी में कोई सब समाज यदि इकट्ठा ओहि कुआं को यदि फिर से रोड में आबि गेल छै ने, तऽ ऐसा एकरा नहि भऽ सकै छै।
हमरा तऽ मालूमे नहि छलै कि एखन तक ई कुआँ।
nanpur का brahma sthal, जिसे नान्यदेव जी की समाधि स्थल मानी जाती है, एक बहुत बड़ा सा चबूतरा है जिसके अंदर नान्यदेव जी की समाधि है और वहाँ पर एक छोटी सी एंटीक मूर्ति रखी हुई है नान्यदेव जी की। वो घोड़े पर सवार है और नान्यदेव जी की यह मूर्ति वहाँ पर प्रतिस्थापित है। ऐसा माना जाता है कि nanpur में जो प्राकृतिक आपदाएं हैं उनसे बचाने के लिए या यहाँ पर जो भी पूजा आराधना की जाती है उन सब की वजह से ही पूरा nanpur गांव आज तक प्राकृतिक आपदाओं से बचा हुआ है। आइए जानते हैं ऐसा क्या करना पड़ता है वहाँ के लोगों को कि वहाँ की पूजा पद्धति किस प्रकार से करते हैं वहाँ के ही लोकल लोगों से।
राकेश जी, जे ब्रह्म के पूजा छै ओहि के कोनो विशेष तिथि वगैरह भी छै की?
इस वीडियो से।
हाँ, ओकर अखाड़ में छी, अखाड़ पूर्णमासी के दिन सोम या शुक्रवार के दिन बहुत शुभ हुनका मानल जाइ छै। ओहि दिन हिनका खीर पूरी के भोग लगायल जाइ छै, प्लस ब्राह्मण के भोजन करायल जाइ छै। तहन पूरा गाँव के सहयोग से ई पूजा होइ छै आ पूरा गाँव में प्रसाद वितरण कयल जाइ छै।
कोन तिथि कहलहुँ? अखाड़ के अखाड़ के पूर्णमासी में खीर पूरी के भोग।
अखाड़ के पूर्णमासी में। हाँ हाँ, ई हिनका भोग लगै छै। ई बहुत धूमधामसँ होइ छै। एहिठाम भजन कीर्तन खूब बढ़िआँसँ होइ छै, तहन जाकऽ हिनका अथी होइ छै, पूजा होइ छै।
nanpur के brahma sthal की कहानी क्या है और ऐसा क्या nanpur के लोग उस brahma sthal पर करते हैं, उसकी पद्धति क्या है, पूजा पद्धति क्या है, यह सब हम जानते हैं वहाँ के ही लोकल और प्रतिष्ठित लोगों से इस वीडियो के द्वारा।
हाँ, एक बार मैं आपको फिर से ब्रह्म का जो स्थान है, वो जो चौकी है, वो मैं आपको दिखाता हूँ, जो राकेश जी ने अभी हमें बताया कि ये जो चबूतरा है ये यही कुआं से निकला हुआ था।
जी हाँ, ये चौकी
और ये आप ये दर्शन की कर सकते हैं आप, साक्षात है।
मूर्ति इसी पर स्थापित किया गया है।
इस पर कई चीज़ें लिखी हुई थी जो अब चूँकि रोज़ अर्घा देते देते जो है सो थोड़ा सा मिट सा गया है, लेकिन ये दर्शन जो है सो इनका बहुत पुण्य माना जाता है, आपके सारे मनोकामनाओं को पूर्ण करता है। कहा यह जाता है कि यही ब्रह्म बाबा ही हैं जिसकी वजह से nanpur में किसी भी तरह की कोई आपदा जो है सो नहीं आती।
यही रक्षक है।
ग्राम सेवक यही हुए हम लोग का, nanpur के ग्राम सेवक यही हुए हैं।
ये हमारे ये हमारे ग्राम हाँ ग्राम सेवक हो गए, द्वारपाल हो गए।
हाँ, ग्राम पूरे गांव का रक्षा रक्षक यही कर रक्षा यही करते हैं हम लोग का।
तो ये आज Jan Media टीवी में इतना ही। नेक्स्ट एपिसोड में हम किसी और जगह पे मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए, धन्यवाद।
nanpur में दो पोखर है और ऐसा माना जाता है कि भगवती स्थान जहाँ पर माता का पिंड है वहाँ पर भगवती के जो शेर होते थे, बाघ होते थे, वह बाघ वहाँ पर ही पानी पीने आते थे। इसी प्रकार जो दूसरा पोखर है उसका नाम घुरवार है और यह माना जाता है कि नान्यदेव जी अपने घोड़ों को वहीं पर पानी पिलाते थे। एक और मंदिर है खंजनिया देवी जी का और उसके बारे में मान्यता है कि वो अपना अर्घा देने के लिए वहाँ पर एक पीपल के पेड़ पर आती थी और वहाँ से कुछ किलोमीटर दूर पर कोयली के तरफ एक और मंदिर है, वहाँ तक वह भ्रमण करने के लिए जाती थी, जिसका विस्तृत पूरा रूप हम इस वीडियो में देखेंगे।
अभी हम लोग हैं nanpur में खंजनिया देवी के पास।
गेट खोल दिया।
हाँ, खंजनिया दे, नहीं पहले यहाँ बता दिए खंजनिया देवी के बारे में चाचा आप थोड़ा सा बताएं हमारे दर्शकों को।
एक खंजनिया देवी यहाँ कई मतलब पुराने वर्षों से है, है और इनकी ये जो है पहले अभी नहीं लोग देखते हैं, लेकिन पहले एक अर्घा जलते हुए यहाँ से दो दो किलोमीटर पश्चिम और दक्षिण के jangali mangali भगवत है भगवती, उनसे डेली मिलने जाती थी और फिर वहाँ से वापस जलते हुए अर्घा के साथ अपने स्थान में प्रवेश करती थी। यही इनकी कृपा, इसके विख्यात से इनकी बहुत यहाँ उजागर, बहुत पुराना यह मंदिर है और आज तक यहाँ इनका पूजा होता है। ये सब गांव लोग के सब लोग जानते हैं। और यहाँ बगल में शिव मंदिर भी बन चुका है, इस साइड में हनुमान जी का मंदिर है और भव्य रोड रास्ता चारों तरफ इन इसके इन भगवती का रास्ता है। हम्म।
आगे हम आपको खंजनिया देवी का मंदिर दिखाते हैं। चाचा आप थोड़ा सा इसको खोल के
पांचवा झटका, पांचवा झटका लगा है नागपुर टीम का, छठा और भी है, छठा ओवर चले चलिए उनके गेंदबाज तैयार बल्लेबाज इस बार गेंद को खेला के आगे बाउंड्री के बाहर चार रनों के लिए।
खोलिए। जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी।
Nanyadeva जी की बात करें अगर साहित्यिक कार्यों में, तो उन्होंने संस्कृत के कई धुनों की रचना की। ऐसा माना जाता है कि उन्होंने सरस्वती हृदयालंकार की रचना की थी और ग्रंथ महर्षि में उनका नाम उल्लेखित है। उनके महत्वपूर्ण संस्कृत के धुन आज भी प्रचलित है। Nanyadeva जी कर्नाट वंश के संस्थापक माने जाते हैं और वह क्षत्रिय कुल के थे। आज भी सहरसा के निकट के लोग उन्हें अपना पूर्वज मानते हैं और बहुत सारे ऐसे जगह हैं जहाँ पर आज भी उनके साक्ष्य मिलते हैं। nanpur में उनकी समाधि स्थल है जिसे brahma sthal के नाम से जाना जाता है और उन्होंने अपने वीरता और साहस से कई ऐसे कार्य किए थे जो आज भी उनके शौर्य को प्रदर्शित करते हैं।
nanpur में एक तालाब है जिसका नाम घोड़वार है और ऐसा माना जाता है कि उनका जो घोड़ा था वह उसे वहीं पर पानी पिलाया करते थे। बेसिकली उन्हें उन्होंने वह तालाब अपने घोड़े के लिए ही बनवाया था और वह तालाब आज भी है।